नमस्कार। इस वीडियो में हम पेशाब रुक जाना, पेशाब करते समय जलन और दर्द होना जैसी समस्या का होम्योपैथिक दवा के बारे में चर्चा करेंगे। तो आइए समझते हैं। मैं यहाँ लक्षण के आधार पर दवा बता रहा हूँ। लक्षण मिलने पर आप उस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर समझने में समस्या आए तो वीडियो के अंत में बताए गए मोबाइल नंबर पर भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। सबसे पहली दवा है कैंथेरिस क्यू। यहाँ क्यू का अर्थ है मदर टिंचर। इसका लक्षण है कि इसमें बार बार पेशाब करने की इच्छा होती है, परंतु एक से दो बूंद ही पेशाब निकलता है। इसके साथ पेशाब करते समय, पेशाब करने से पहले और पेशाब कर लेने के बाद जलन होती है। ऐसा लक्षण मिले तो कैंथेरिस क्यू की दस बूंद आधे कप पानी में डालकर दिन में तीन बार पिएं। समस्या ठीक होने के बाद दवा को बंद कर दें। दूसरी दवा है कॉस्टिकम 200। अगर पेशाब बंद हो गया है, काफ़ी देर से पेशाब नहीं हो रहा है, तो ऐसे में कॉस्टिकम 200 की चार बूंद हर घंटे देते रहें, पेशाब आना शुरू हो जाएगा। साथ में सोलिडैगो क्यू का प्रयोग करने से कैथेटर लगाने की आवश्यकता भी नहीं पड़ती है। दोनों दवाओं का इस्तेमाल कीजिए, पेशाब आएगा ही। तीसरी दवा है एक्विसेटम क्यू। अगर पेशाब बार-बार नहीं लगता है परंतु पेशाब करते समय ब्लैडर में दर्द हुआ करता है, तो ऐसे में एक्विसेटम क्यू की दस बूंद आधे कप पानी में डालकर दिन में तीन बार पिए। तकलीफ ठीक होते ही दवा को बंद कर दें। इरिजियम क्यू। अगर बार-बार पेशाब लगे और साथ में ब्लैडर में दर्द होता हो तो इरिजियम क्यू की दस बूंद आधे कप पानी में डालकर हर दो से तीन घंटे पर लेते रहें जब तक समस्या ठीक ना हो जाए। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। समस्या ठीक होते ही फिर दवा को बंद कर दें। इंडियम सिक्स पोटेंसी। पेशाब करने के दौरान जब तक आप खड़े रहते हैं उतनी देर पेशाब से इतना गंध आता है कि खड़ा रहना मुश्किल हो जाता है। यह एक यूनिक लक्षण है और इसमें लगता है कि बस जल्दी से पेशाब करके वहाँ से हट जाओ। ऐसे लक्षण में इंडियम सिक्स पोटेंसी की चार बूंद हर दो से तीन घंटे पर लेते रहें जब तक आपको आराम नहीं मिल जाए। आराम मिलते ही दवा को बंद कर दें। बेंजोइक एसिड थर्टी। अगर पेशाब का रंग गहरा डार्क हो गया है और साथ में घोड़े के पेशाब जैसा बदबू आ रहा है तो आप बेंजोइक एसिड थर्टी की चार बूंद हर तीन से चार घंटे पर लेते रहें। आराम आते ही दवा को बंद कर दें।
बर्बेरिस वल्गेरिस क्यू, अगर गठिया रोग के साथ पेशाब का कोई समस्या है तो इसके लिए बर्बेरिस वल्गेरिस क्यू की 10 बूंद आधे कप पानी में डालकर दिन में 3 से 4 बार रोज़ पिएं, आपको फ़ायदा मिलेगा ही। उसके बाद मर्कसॉल 30, अगर पानी कम पीते हैं फिर भी पेशाब ज़्यादा हो रहा है, इसके अलावा और कोई लक्षण नहीं है, तो आप मर्कसॉल 30 की 2 बूंद दिन में 3 बार जीभ पे टपका लें, समस्या ठीक हो जाएगा। नाइट्रिक एसिड 30, पेशाब में गंध हो और पेशाब करते समय ऐसा लगे कि ठंडा पानी निकल रहा है, तो ऐसे में नाइट्रिक एसिड 30 की 2 बूंद दिन में 3 बार कुछ दिन लें, समस्या ठीक होते ही दवा को बंद कर दें। सारसापैरिला क्यू, अगर पेशाब करते समय कोई तकलीफ ना हो परंतु पेशाब खत्म करते समय भयंकर दर्द हो, तो ऐसे लक्षण में सारसापैरिला क्यू की 10 बूंद आधे कप पानी में डालकर दिन में 3 से 4 बार लें, समस्या ठीक हो जाएगा। इस दवा का एक लक्षण यह भी है कि बैठे रहने पर बूंद बूंद पेशाब गिरता रहता है, ऐसे में दवा का उपयोग से यह समस्या ठीक हो जाता है। हीपरसल्फ 30 पोटेंसी, पेशाब की धार अगर कम हो, पेशाब करते समय ऐसा लगे कि पेशाब में ताकत नहीं है और पेशाब दूर ना जाकर बहुत पास में गिर रहा है, तो ऐसे में हीपर सल्फर 30 पोटेंसी की 2 बूंद दिन में 3 बार कुछ दिन लें, समस्या ठीक हो जाएगा। आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। सभी दवा आपको किसी भी होम्योपैथिक शॉप पे मिल जाएगा। अगर आपको समझने में किसी तरह की परेशानी है या आप treatment karwana chahte hain तो मेरे WhatsApp number 9006242658 पे संपर्क कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी पुराना रोग है जो ठीक नहीं हो रहा तो आप कमेंट में उस रोग के बारे में बताएं। अगली वीडियो में उस रोग की होम्योपैथिक दवा के बारे में बताया जाएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।